तो अभी मेरा ये बॉक्स सेट से मैंने मंगाया है खाना, खाओ देसी। क्योंकि क्या है ना, नॉर्थ इंडिया में ऐसे खाने मिलते हैं आपको, सॉरी साउथ इंडिया में जो खाना मिलता है वो नॉर्थ इंडिया के लोगों को इतना पसंद तो आता नहीं है। तो मैं देख रहा था जोमेटो पे, तो मेरे को बॉक्स सेट में दिखा chole और चावल, तो मैंने ये मंगाया। इसका आप देख सकते हो ऊपर से कितना सही सा कवर लगा हुआ हुआ है, खाओ देसी, व्हेन इन डाउट खाओ देसी। तो इसको अभी हम निकालते हैं, देखते हैं कैसा रहता है अंदर। तो ये अगर निकालूं तो दिखने में तो काफ़ी सही लग रहा है। तो ये निकल गया है अभी। अभी इसको मैं अनबॉक्स करता हूँ, थोड़ा देखता हूँ कैसा रहता है अंदर। बैंगलोर में हो तो ख़ास तौर पे आपको पता ही रहेगा कि इधर का फूड कैसा होता है। महंगा तो रहता ही है, महंगा होने के बाद भी इतना सही ये लोग देते नहीं हैं। तो ये आ गया है। अभी एक इसके साथ स्पून भी दिया है जो कि काफ़ी सही है। अभी देखता हूँ टेस्ट करके कैसा लगता है, एंड देन फिर मैं आपको साझा करता हूँ अपना एक्सपीरियंस। ये है chole चावल। तो ये रहा मेरा पहला बाइट, उठा लिया हूँ अभी। हम्म, काफ़ी सही है यार। चटनी भी है, प्याज है, ये है। आप ट्राई करके देखो एक बार, काफ़ी मज़ा आएगा आपको। और दोस्तों ये खाने में पूरा दिल्ली वाला फील आ रहा है, जैसे दिल्ली के सड़कों पे कैसे chole चावल राजमा वगैरह मिलता है, तो उस तरह का पूरा फील आ रहा है। मैं था वहाँ पे मुखर्जी नगर में जब प्रिपरेशन कर रहा था एसएससी की, तो वहाँ पे एक पंजाबी अंकल थे, वो लगाते थे जहाँ पे chole चावल, राजमा चावल और कढ़ी चावल ये सब मिलता था। बहुत ही सही टेस्ट था और एंड उसके तरह डिट्टो एकदम अगर बोले तो टेस्ट मेरे को मिल रहा है। मैं तो बहुत ही धन्य हो गया हूँ आज ये खाना खा के, क्योंकि ऐसे खाना मेरे को मिलते नहीं है इधर नॉर्मली। खाली वही आपको मिलेंगे डोसा, इडली, सांभर, यही सारे मिलते हैं। तो खा खा के मन तो पक गया है पूरा। जब स्टार्ट में आया था तो वह काफ़ी दिक्कत होती थी मेरे को, बट अभी जाके थोड़ा सा राहत मिल गया है। तो आप भी अगर बैंगलोर में हो तो, या नॉर्थ में कहीं पे भी, सॉरी साउथ में हो, तो आप एक बार बॉक्स सेट से ये राजमा चावल या chole चावल मंगा के देखो, काफ़ी मज़ा आएगा आपको खाने के लिए। Thank you so much.